गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? बढ़िया, ठीक है ठीक है ठीक है। फ्रेंड्स आज लेंगे सम नंबर सेवन, थ्री कॉलम वाली कैश बुक है, यानी कैश, बैंक और डिस्काउंट। और ये वाले सम में फ्रेंड्स हम दो इंस्ट्रूमेंट के बारे में थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन लेंगे। First one is RTGS और सेकंड वन is NEFT. अरे यानी इसको फर्स्ट डे बोलो या इसको सेकंड बोलो, दोनों के दोनों वही है, ठीक है। अब ये है क्या फ्रेंड्स, RTGS and NEFT both are electronic instrument है जिससे आप मनी ट्रांसफर करोगे one bank account to another bank account. अब ये इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंट है, यानी ऑनलाइन पैसे आप ट्रांसफर करना, जैसे हम अभी यूपीआई भी यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, तो यही है सब। आप पैसे बिजनेस में अब ये दोनों इंस्ट्रूमेंट यानी आरटीजीएस तो बहुत ही यूज होता है, यानी आप इलेक्ट्रॉनिक पैसे, यानी आप ये इंस्ट्रूमेंट हो गए, इलेक्ट्रॉनिक्स रूट से आप पैसे ट्रांसफर कर, कर पाओगे, यानी ऑनलाइन जैसे हम बोलते हैं, ठीक है। क्या है, आप एनईएफटी यानी अप टू टू लाख रुपीज आप एनईएफटी से ट्रांसफर कर सकते हो, ठीक है। और more than two lakh rupees होंगे फ्रेंड्स तो आप आरटीजीएस से ट्रांसफर कर सकते हो। क्या है फुल फॉर्म एनईएफटी का? तो national electronic fund transfer, NEFT यानी national electronic fund transfer. RTGS का फुल फॉर्म क्या है फ्रेंड्स? तो रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट। बस वही दो, वैसे तो देखा जाए तो दोनों इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंट ही है, जैसे फंड ट्रांसफर किया है। दोनों फैसिलिटी कौन प्रोवाइड करती है फ्रेंड्स? तो बैंक प्रोवाइड करती है फ्रेंड। दोनों की दोनों फैसिलिटीज बैंक प्रोवाइड करती है, क्यों? To facilitate the their customer, यानी एक अच्छी सर्विस प्रोवाइड कर रही है। अब मैंने बोला है कि अप टू टू लाख होंगे तो आप एनईएफटी से ट्रांसफर कर दो, और more than two lakh rupees हो गए तो आप आरटीजीएस से पैसे ट्रांसफर कर दो, ठीक है। वैसे देखा जाए तो एनईएफटी में ऐसी कोई डेडलाइन नहीं है कि आप टू लाख रुपीज़ पर बैंक यही फैसिलिटी प्रोवाइड करती है। रिजर्व बैंक ने ऐसा कुछ डेडलाइन यानी मिनिमम और मैक्सिमम रिक्वायरमेंट एनईएफटी के लिए रखी, पर बैंक जो फैसिलिटी प्रोवाइड करती है ना उसमें उस तरह से रखती है कि एनईएफटी अप टू टू लाख और मोर देन टू लाख हो गया तो आरटीजीएस से आप ट्रांसफर कर सकते हो। पहले तो क्या होता था, बैंक ने थोड़े टाइमिंग भी रखे हुए थे कि मान लो कि आपको आरटीजीएस करना है तो मॉर्निंग नाइन टू फोर थर्टी तक रखता था, बराबर। एनईएफटी था तो सुबह एट टू सेवन है। बट अब तो नाउ बैंकों ने भी अपनी जो वर्किंग आवर्स है वो भी चेंज की थी, अकॉर्डिंग टू वो भी अपनी सर्विसेज एनईएफटी और आरटीजीएस के लिए चेंज कर सकते हैं, वैसे देखा जाए तो, ठीक है। वो अपनी अपनी हिसाब से टाइमिंग अलॉट करते हैं। बैंक को, बैंक को क्या मिलता है, bank certain amount of commission charge करती है, ठीक है, to, to facilitate their customer, यानी आपके, क्योंकि आपको चेक लिखने की ज़रूरत ही नहीं है, यानी आपको कोई पार्टी को पैसे देने हैं तो आप आरटीजीएस कर दो तो सीधे आपके बैंक अकाउंट में से उसके बैंक अकाउंट में पैसे चले जाएंगे, ना कोई चेक की जन, कोई रिक्वायरमेंट ही नहीं है, ना चेक वो लेने आए आप ना देने आए, हाँ पेपरलेस, ठीक है ना। नाउ डेज तो वो तो ग्रीन इंडिया, हाँ फैसिलिटेट टू their customer, तो वही है कि बैंक इस, हाँ, इस, इस तरह से हमें, आप मोबाइल से भी यूज़ कर सकते हो, आप अपने मोबाइल में इंटरनेट हो तो आप आरटीजीएस से, हाँ बैंक की ऐप डाउनलोड कर लो, वो ऐप में आपको मिल जाएंगे आरटीजीएस यानी एफटी, ठीक है। तो मैं भी, मैंने भी किया हुआ है, पैसे ट्रांसफ़र किए हुआ है, यानी यूपीआई से भी कर सकते हो आप, यानी ये सब इंस्ट्रूमेंट है। आप समझ गए कि ये सबकी एक अपनी रिक्वायरमेंट है, उस हिसाब से ये इंस्ट्रूमेंट। और नाउ डेज तो बिजनेस में दोनों के दोनों आरटीजीएस तो बहुत ही यूज़ होता है, ठीक है। अब लेते हैं फ्रेंड्स सम नंबर सेवन, ठीक है। थोड़ी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दे दी। Opening cash and bank balance है, तो सीधी बात है बैलेंस है तो डेबिट बैलेंस ही होगा, वो मैं आपको शो कर देता हूँ। Goods three lakh purchase, goods purchase कर रहे हैं तो पैसे आएंगे या जाएंगे, तो जाएंगे फ्रेंड्स, सीधी बात है। थ्री लाख का है गुड्स और टू परसेंट कैश डिस्काउंट है, तो थ्री लाख का टू परसेंट यानी थ्री लाख का टू परसेंट यानी सिक्स थाउजेंड आपके डिडक्ट हो जाएंगे, ये आपका सीडी हो गया, यानी friends two lakh ninety four thousand. Purchase किया, पैसे जाएंगे तो सीधी बात है, जाएंगे तो सीधी बात है debit what comes in credit was goes out, यानी क्रेडिट साइड आएंगी एंट्री, बराबर। कहाँ लिखेंगे तो सिक्स थाउजेंड डिस्काउंट के, क्योंकि कैश डिस्काउंट है, it, it should be deducted और रिकॉर्डेड, यानी डिडक्ट भी होंगे और रिकॉर्ड भी होंगे। ये डिस्काउंट के कॉलम में सिक्स थाउजेंड चले जाएंगे और बैंक के कॉलम में सीधी बात है बैंक के कॉलम में चले जाएंगे टू लाख नाइन्टी फोर थाउजेंड, सीधी बात है। तो वो भी मैं आपको शो कर देता हूँ फ्रेंड्स। ये रहे हमारे ओपनिंग बैलेंसेस और सिक्स थाउजेंड और two lakh ninety four thousand पैसे जा रहे हैं, और ये रहे हमारे चार्जेस, क्योंकि बैंक चार्ज तो करेगी ही करेगी, क्योंकि आपका फंड यहाँ से वहाँ ट्रांसफ़र कर रही है, डन, तो बैंक चार्ज कर रही है, क्लियर। नेक्स्ट, और चार्जेस कितने हो गए तो वो तो बैंक डिसाइड करती है, ठीक है। There are various types of bank, बराबर, वो अपने हिसाब से अपने कस्टमर को फैसिलिटेट करने के लिए उनको बता के ही चार्ज करती है, ठीक है।
Next date five, goods of rupees one lakh sold to Rajesh, he has sent amount through NEFT, bank has credited, यानी पैसे आ रहे हैं, सोल्ड किए हुए हैं, तो सीधी बात पैसे आ रहे हैं तो बैंक के कॉलम में ही आएंगे, ठीक है, एनईएफटी है तो सीधी बात है ना, तो बैंक के कॉलम में one lakh rupees debit side, debit what comes in, यानी ये डेबिट साइड एंट्री आएगी और बैंक के कॉलम में आएगी वन लाख रुपीस, और हमारा ये कैश सेल्स हुआ तो सेल्स अकाउंट ही आएगा। Six, goods of rupees four lakh sold to Mahesh at two percent cash discount, यानी फोर लाख का गुड्स है, चलो minus two percent C D, two percent C D यानी एट थाउजेंड, सीधी बात है, यानी three lakh ninety two thousand, सीधी बात है, पैसे सोल्ड किए तो सीधी बात है आएंगे ही, और आरटीजीएस से आ रहे हैं, तो चलो तो पैसे आ रहे हैं तो debit what comes in, cash sales हो गया हमारा, तो डेबिट what comes in, तो यहाँ पे मैं आपको शो कर देता हूँ, ये रहे फ्रेंड्स, चलो ये रहा हमारा friends eight thousand and three lakh ninety two thousand, done. चलो नेक्स्ट, ये भी कंप्लीट हो गया हमारा। अब लेते हैं डेट नंबर सिक्स कंप्लीट हो गई फ्रेंड्स हमारी। Date seven, insurance premium of rupees ten thousand paid through NEFT and NEFT charges incurred three rupee, pay किए तो पैसे जाएंगे, सीधी बात है, क्रेडिट साइड एंट्री आएगी, मैं आपको शो कर देता हूँ वो। चलो insurance premium, salary paid fifteen thousand in cash, ये भी क्रेडिट साइड आएगी बट कैश के कॉलम में आएगी। चलो फ्रेंड दोनों एंट्री मैं आपको शो कर देता हूँ, दोनों के दोनों, सेवन डेट और नाइन डेट, ठीक है, दोनों शो कर देता हूँ मैं आपको, सेवन एंड नाइन, ये रही फ्रेंड्स सेवन एंड नाइन, ठीक है, ये रहा चार्जेस भी आ गया हमारा, ठीक है, ये रहा इंश्योरेंस प्रीमियम हमारा, डन। चलो डेट टेन ले लेते हैं, बाद में तो वही है, कैश सेल्स है, पैसे आएंगे कैश के कॉलम में लिख देते हैं, ये रहे थर्टी थाउजेंड, ठीक है। इलेवन डेट नेक्स्ट, चलो क्या है friends, ten thousand withdrawn from bank for personal expense, यानी विड्रॉन किए फॉर पर्सनल एक्सपेंसेस, तो ड्राइंग्स हो गया हमारा फ्रेंड्स, सीधी बात है, तो पैसे जा रहे हैं बिजनेस में तो क्रेडिट साइड ड्राइंग अकाउंट, ठीक है, वो मैं आपको शो कर देता हूँ। ट्वेल्व Twelve thousand paid to Ramesh toward pay payable amount, यानी पैसे पे कर रहे हैं तो पैसे जा रहे हैं तो वो भी क्रेडिट साइड है, यानी ये सीधी बात है ना, तो ये आएंगे हमारे कैश के कॉलम में ट्वेल्व थाउजेंड, ये दोनों की दोनों एंट्री। तो फ्रेंड मैं आपको शो कर देता हूँ, ये रहे आपके टेन और ट्वेल्व, क्योंकि ये बैंक, बैंक में से विड्रॉल किया हुआ है तो यानी बैंक के कॉलम में चले जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट, चलो नेक्स्ट डेट है हमारी फ्रेंड्स, ले लेते हैं thirteen. Raman has paid twenty two thousand through NEFT toward our receivable amount, bank has credited the amount. पैसे आ रहे हैं, डेबिट what comes in, ये रहे बैंक के कॉलम में, क्योंकि बैंक थ्रू पैसे आ रहे हैं। ठीक है फ्रेंड्स, लेते हैं फोर्टीन, रेंट पेड, कैश से पेड किया हुआ है तो सीधी बात है पैसे जा रहे हैं क्रेडिट साइड कैश के कॉलम में। और फ्रेंड लास्ट डेट फिफ्टीन क्या है friends, bank has credited three thousand for dividend, यानी बैंक ने डिविडेंड क्रेडिट किया हुआ है। तो सीधी बात है as a traders, as a Shri Jamna Das, वो उनके लिए तो ये इनकम ही है, तो पैसे आ रहे हैं, पर डिविडेंड हमारे बैंक अकाउंट में ही आता है। ठीक है, तो सीधी बात है बैंक के कॉलम में आएगा। फिर तो हमें पता ही है दोनों साइड टोटल कर लो और डेबिट में से क्रेडिट माइनस करके क्लोजिंग बैलेंस फाइंड आउट कर लो। तो ये हो गया फ्रेंड हमारा three column cash book with NEFT and RTGS. Friend फिर से एनईएफटी और आरटीजीएस एक ऑनलाइन फंड ट्रांसफर के इंस्ट्रूमेंट है और कुछ नहीं है। और वो ये फैसिलिटी कौन प्रोवाइड करती है, तो बैंक प्रोवाइड करती है। ठीक है, तो आप, आप जैसे आप रजिस्टर करवाओगे एनईएफटी आरटीजीएस के लिए, फिर आप वो जो इंस्ट्रूमेंट है वो आप यूज़ करो। और नाउ डेज तो बहुत ही यूज़ होते हैं। माइंड में ये रखना है कि आप बैंक क्या करती है, अप टू टू लाख का ट्रांजेक्शन हो तो एनईएफटी, और मोर देन टू लाख का होगा तो RTGS. Bank charges certain amount of commission, बस बाकी और कुछ होता नहीं है। ठीक है फ्रेंड, तो ये वाले सब में फ्रेंड यार ये वाले वीडियो में इतना ही, ये समय यहाँ पे हम कंप्लीट कर देते हैं। ठीक है, have a good day.